जे हिन दोस्तों आज हम लेकर आए हमारे देश में पसंद की जाने वाली आम की प्रमुक किस्म हमारे देश में पसंद की जाने वाली आम की प्रमुक किस्म जो सबसे पहली किस्म है अलफांजो जो सबसे पहली किस्म है वो है अलफांजो यह महाराश्टर राज्च्य की प्रम इस किसम को अलग अलग छेत्रों में देजाक अलग एलग नाम जेसे की बादामी, गुंडू, खादर, अपा, हापूस या कांगड़ी हापूस के नाम से जाना जाता है इसका जो फल का कलर होता है वो होता है नारंगी पीली कलर का इसका फ्रूट का कलर है वो है औरेंज येलो और ये फल डिबबा बन लिया प्रोसेसिंग के लिए काफी अच्छा होता है और इसको रसीले आम की संग्या भी दी गई है यह मुख्य रूप से अन्य देशों को cigarettes इसका जो दैसरी नाम पड़ा है वो पड़ा है लग्नो एक के पास गाउं है दर्शार इक होशी के नाम पर इसका नाम दर्शरी पड़ा है किसम उत्तर भारत की प्रमुक किसम है और हमारे देश की अहां पिस में भी माने जाती इसकी फ्रमोक रूप से उत्तर भारत में क लोग का रंग जो होता है वो पीला होता है मुख यूरुप से इस वेराइटी का उप्योग खाने के लिए ही किया जाता है अगली जो वेराइटी है वो है केसर ये गुजरात की एक प्रमुक किस्म है और फल का जो उफरी हिस्सा है जो फल का जो उपरी पॉर्शन है वो केसर ये कलर का होने की कारण ही इसका नाम जो पड़ा है केसर पड़ा है इसका जो उपरी कलर है वो केसर कलर का होता है इसका नाम केसर पड़ा है खाने में ये काफी स्वाधिस्ट होती है नेक्स जो वेराइटी है वो है हिमसागर हिमसागर जो है पश्चिम बंगाल की प्रमुक कि में हैं और यह काफी लोग प्रिये भी हैं फलका जाकर होता है वो अंडा कर होता है और इसके जो फलका वजन होता है वह डाइसों से लगबग तिन सो ग्राम तक इसके एक फलका वजन होता है यह स्वाद में काफी मेटी होती है और जो फलका जो रंग है वो पीला होता है और में इसका सवाद है और उत्तर भारत के जो वाराने सी या इलाबाद वाला छेत्र रहताकी आगली जो गराइटी है वहां प्राशित किस्म है और इसकी कहती बड़े पैमाने पर की जाते सवाकी बात करें तेहिंद की स्वाकर कोई जवाब जाता है और फल सुनहरे पिले होते हैं इसका जो टीफ है वो जो तोते की छोच होती है इसका नाम तोतापुरी रखा गया है फल स्वाद में खटे होते हैं इसलिए इसका उप्योग डिबबाबंद्य प्रोसेसइंग के लिए किया जाता है नक्स वेराइटी है चोसा या बिहार की काफी लोग प्रिये किसम हैं और इसके फल स्वाद में बहुत ज़्यादा मिवीठे होता है फल का रंग सुनहरा पीला होता है और इसका जो टीफ है वो भी थोड़ा सा मूड़ा हुआ आता है जिसका रंग इसको पहचानना आसान हो ज अगर वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करने धन्यवाद